गाजा में इसरायल और हमास के बीच खतरनाक जंग जारी है लड़ाके इसरायली फॉच पर हावी नज़र आ रहे है खंडहर बन चुके गाजा का फायदा उठाते हुए हमास के लड़ा के बेहत खूंखार हुगे है इसरायली बलो और उनके सैने टैंकों को आसान शिकार बनाया जा रहा है गाजा में लड़ी जा रहे भी शट जंग के फिलहाल ब्रेक लगने के कोई आसार नजर नहीं आ रहे इसरायल की मुश्किले हर बीत्ते दिन के साथ गाजा में बढ़ती ही जा रहे है इसरायल हमास युद्ध को करीब 10 महीने होने वाले है गाजा से हमास के सफाय की उमीद इसरायल से लगातार दूर होती दिख रहे है लड़ाकों ने तबा हो चुके गाजा में जिस तरह घात लगा कर वार करना शुरू किया उससे इसरायल लगातार अपने जवानों को खोता जा रहा है हमास लड़ाकों की ओर से गाजा में इसराइली बनों को चुन-चुन कर निशाना बनाया जा रहा है इस बीच हमास के खतरनाक मिलिटरी विंग अलकसम बिगेड ने एक वीडियो जारी किया है इसमें कई इसराइली टैंग को फिलस्तिनी लड़ाकों द्वारा निशाना बनाते हुए दिखाए गया हमास के लड़ाकोंने अलग-अलग जगोँ पर तीन इसराइली टैंगों को निशाना बना कर तबाह किया मशीन गनों से भी इसराइली फौच पर हमला किया गया इससे गाजा के दक्षिड में तल अल हवा पडोस में सैनिकों की मौत का दावा किया गया है अल कासिम ने बताया कि ब्रिगेड ने 114 मम कैलिबर के कम दूरी के राजूम रॉकेटों से नेट जारी मैक्सिस में इसराइली वलों के कमांड जूम को निशाना बनाया इसके अलावा लड़ाकों ने गाजा के दक्षिड में ताल अल हवा पडोस में कई सैनिकों से गिरे एक मर्कवा टैंक चार को अल यासिन 105 शेल से निशाना बनाया अल कासिम ब्रिगेड यही नहीं रुकी समुह ने दावा किया कि मद्ध गाजा में जूहर अल दिक के उत्तर में गुसकर आईडियेफ पर मोल्टरार के गोले से बंबारी की गए साथ ही खान यूनिश शहर के पूर्व में आईडियेफ के कमांड मुख्याले पर मोल्टरार के गोले दागे गए वहीं प्रतिरोधी सेनानी को 7-7 मिसाइल से एक इसराइली सेन हेलिकॉप्टर को निशाना बनाते हुए भी दिखाया गया जिससे बचने के लिए हलिकॉप्टर की ओर से एंटी फ्लेयर का इस्तमाल किया गया जिसका मतलब ये हुआ कि मिसाइल दे हलिकॉप्टर को लॉक कर दिया। इसके अलावा हमास को हमले में भी बड़ी काम्यावी हाथ लगी है। वीडियो में दो लड़ाकों को आपस में बातचीत करते हुए देखा गया। जहां दावा किया गया कि ये लड़ाके कहते हुए सुने जा रहे हैं कि इसरायल कभी नहीं सीखता हम उने सिखाएंगे हम उने माल डालेंगे। हमें अब इसरायल के पैदल सैनिक चाहिए हम इसरायली टैंकों को तबाह करते करते उप चुके हैं। वहीं इसलामिक जिहाद की अलकुट्स ब्रिगेड ने भी अपने उपरेशन की जानकारी दी जिसमें लड़ाकों ने गाजा में इसराइली बलो का जीना मुश्किल कर दिया। समूह ने बताया कि गाजा के दक्षड पश्चिम में तालल हवा पडोस में 60 केलिबर मोर्टरार गोले से इसराइली सैनिको और वहानों को पर बंबारी की गई। इसके अलावा लड़ाकों ने अलकसम ब्रिगेट के लड़ाकों के साथ मिलकर भी कई अभियान चला कर इसराइली फौज पर जम कर बरसे। लुए अफ़ ने भी के दो चला कंग्तेश मृण को परफ दिल्ला हम सम्न चला की पर दो हमने फो हमारकों के अला हम है लाजहां लार-कार्एं लां onlar लाजहां लुड़्यु आला हम लाजहां ने लुड़ा है मैं कаем का इसbelowращ में क kidding